नमस्ते मित्रों, आज हम जानेंगे ऐसी कानून व्यवस्था हो गई है, दोगला कानून हो गया है, हिंदुओं को तुरंत गिरफ्तार और दूसरों को क्यों नहीं? प्रश्न मार्क। जंतर मंतर पर अंग्रेज के काले कानून पर हुए विरोध प्रदर्शन के बाद दिल्ली पुलिस ने भाजपा नेता व सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता अश्वनी उपाध्याय समेत छह लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। उस कार्यक्रम में एक वायरल वीडियो के आधार पर आरोप लगाया गया था कि वीडियो प्रदर्शन के दौरान मुस्लिम विरोधी नारेबाजी की गई। आप विधायक अमानतुल्लाह खान ने भी इस मामले में पुलिस से में शिकायत दर्ज कराई थी। उन्होंने इस बात पर आपत्ति जताई थी कि एफआईआर अज्ञात लोगों के खिलाफ क्यों हुई है। दिल्ली पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए मंगलवार 10 अगस्त 2021 को अश्वनी उपाध्याय को गिरफ्तार किया। उनके अन्य सहयोगी विनोद शर्मा, दीपक सिंह, दीपक विनती क्रांति और प्रीत सिंह को भी पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इन सभी से लगभग छः घंटे तक पूछताछ चली, जिस जिसके बाद उन्हें गिरफ्तार किया गया। सुबह के तड़के तीन बजे ही अश्वनी उपाध्याय थाने पहुँचे थे। अश्वनी उपाध्याय ने अपनी सफाई में कहा था कि वो इस आंदोलन में कई अन्य लोगों की तरह गए थे। इसी आपत्तिजनक नारेबाजी करने वालों से उनका कोई सरोकार नहीं है। अंग्रेजों ने बने काले कानून को हटाने और समान नागरिकता, जनसंख्या नियंत्रण जैसे देश हित में कानून लाने के लिए जंतर मंतर पर प्रदर्शन करने वाले बीजेपी नेता अश्वनी उपाध्याय समेत छह लोग को गिरफ्तार कर लिया। अभिनेत्री पायल रोहतगी ने जब हिंदुत्व के लिए आवाज़ उठाना शुरू कर दिया और एक के बाद एक सच्चाई सामने आने लगी, उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी गई और गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया था। लेकिन जब देश विरोधी व हिंदू विरोधी नारे लगते हैं या लगाए जाते हैं, तब क्या होता है? भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशा अल्लाह, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी। हिंदुत्व की कब्र खुदेगी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। हमको चाहिए आज़ादी, हिंदू से चाहिए आज़ादी, छीन के लेंगे आज़ादी, जामिया। पंद्रह मिनट पुलिस हटा दो, हिंदुत्व को ख़त्म कर देंगे।
अक, अक, अकबरुद्दीन ओवैसी। इनका ना गिरफ्तारी होता है और ना ही जेल भेजा जाता है, जबकि यही लोग देश तोड़ने का कार्य करते हैं। केवल अश्वनी उपाध्याय और पायल जी ने ही हिंदुत्व के लिए आवाज़ उठाई हो, गिरफ्तार हुई हो, ऐसा नहीं है। इससे पूर्व में और वर्तमान में कई हिंदू निष्ठ व्यक्तियों को जेल भेजा गया है एवं संत श्री आसाराम बापू जी को भी जेल भेजा गया जो कि हिंदुत्व के लिए बहुत ही कार्य किए हैं और समाज सेवा एवं मातृ पितृ पूजन दिवस उन्होंने वैलेंटाइन डे की जगह लाया था तो बहुत ही हित भरे कार्य किए हैं और अनेक सेवा कार्य चलते रहते हैं। नशा मुक्ति अभियान एवं अनेक सेवा कार्य, देशभक्ति यात्रा और गरीबों को भोजन कराना, गरीबों को सामग्री उपलब्ध कराना, साध्वी प्रज्ञा ठाकुर, स्वामी असीमानंद, कर्नल पुरोहित, डीजे बंजारा आदि हिंदुत्व हिंदूनिष्ठ लोगों को सालों जेल से रख कर प्रताड़ित किया जाता है। शंकराचार्य जैनेन्द्र सरस्वती, स्वामी नित्यानंद आदि साधु संतों को मीडिया द्वारा बदनाम करवा कर जेल भिजवाया जाता है। दिल्ली जामा मस्जिद के इमाम बुखारी पर कई गैर जमानती वारंट है, लेकिन उनको आज तक गिरफ्तार नहीं कर पाए। वर्तमान में हिंदू संत श्री आसाराम बापू जी जेल में रखे गए हैं। साढ़े आठ साल से भी ज़्यादा हो गया है, एक दिन भी जमानत नहीं दी गई, जबकि हिंदू संत श्री आसाराम बापू ने लाखों हिंदुओं को घर वापसी करवाई, आदिवासी को जीवन उपयोगी सामग्री दी और हिंदू धर्म की महिमा बताई, जिससे धर्म धर्मांतरण वालों की दुकानें बंद हो गई। उन्होंने करोड़ों लोगों को सदाचारी बनाया, भारतीय संस्कृति से अवगत कराया, करोड़ों लोगों को व्यसन छुड़वाया। चौदह फरवरी को वैलेंटाइन डे की जगह मातृ पितृ पूजन, पच्चीस दिसंबर को तुलसी पूजन दिवस शुरू करवाया। विदेशी कंपनियों की कमर टूट गई, इसलिए ईसाई मिशनरी व विदेशी कंपनियों ने मिलकर कुछ नेताओं से खरीद लिया और उन पर झूठे केस और बहुत ही गंदे लांछन लगाकर उन्हें भारी फंडिंग देकर बदनामी करवाई गई और जेल भिजवा दिया गया। दारा सिंह उर्फ रविंदर पाल जी, ग्राम ककोड़ा फफूंद, जिला औरैया के निवासी ने लाखों हिंदुओं को खत्म कर देने वाले मिशनरियों से लड़ाई लड़ी, लेकिन 20 साल से जेल में बंद है। ये है हिंदू योद्धा। धर्म परिवर्तन और गौ हत्या के विरोध में द्वारा दारा सिंह के प्रतिकार की सज़ा इतनी भी नहीं होनी चाहिए जितनी दी जा गई है। अब आप समझ गए होंगे कि हिंदुओं के लिए आवाज़ उठाने का परिणाम क्या आता है। आपको स्पष्ट कर दें कि इन सब बातों से डरना नहीं चाहिए, क्योंकि अपने धर्म में प्राण चले जाए तो भी आखिरी तक लड़ाई लड़नी चाहिए। जैसे महाराणा प्रताप, वीर शिवाजी, गुरु गोविंद सिंह, अर्जुन देव, गुरु तेज बहादुर, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, चंद्रशेखर आज़ाद आदि ने अपने धर्म की रक्षा के लिए अनेक यातनाएँ सहन की है और आज भी सह रहे हैं। अपने प्राण दे दिया, लेकिन धर्म व देश की रक्षा के लिए एक कदम भी पीछे नहीं हटे। आप भी उनकी अनुसरण करें। जय श्री राम। तो जितने देशभक्त हुए हैं, उन्होंने देश हित के लिए बहुत ही कार्य किए हैं। और आप भी जानते हैं, सुभाष चंद्र बोस ऐसे वीर क्रांतिकारी योद्धा थे जो कि अपने देश के लिए बहुत ही बड़ी सेना तैयार की और गुरु गोविंद सिंह ने दस लाख मुगलों को ख़त्म कर दिया। ऐसी उनकी प्रबल शिष्य थे जो चालीस लोगों ने ही दस लाख मुगलों को समाप्त किया। तो धर्म को बचाने के लिए एवं भारतीय संस्कृति को जागृत करने के लिए और धर्म की रक्षा करने के लिए समय समय पर महापुरुष आते हैं एवं भगवान भी कहते हैं कि यदा यदा ही धर्मस्य सर्वग्लानि भारता मतलब जब जब धर्म की हानि होगी तो वो भगवान अवतार लेकर आते हैं और धर्म की स्थापना करते हैं। ठीक इसी प्रकार भगवान अनेक रूपों में आते हैं, महापुरुष के रूपों में, लेकिन कई लोग, बहुत लोग नहीं पहचान पाते और जब महापुरुष इस धरा से चले जाते हैं तो कहते हैं कि अरे, ये तो भगवान थे। तो वही बात है, जब महापुरुष साक्षात रूप में हैं तो लोग समझ नहीं पा रहे हैं। इतने चमत्कार भी दिखाते हैं महापुरुष। सोचो, हेलीकॉप्टर गिरा, तीन टुकड़ा हो गया, लेकिन उनको एक चोट तक नहीं आई। तो ऐसे महान संतों को जेल में रखा गया है, ये बहुत ही बुरी बात है। जय श्री राम।